ओम सिरी गनेश रायनम दोस्तो एश्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 सितंबर रविवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आपके उच्च इस्तर के अधिकारी से संबंध बहतर होने से अच्छी पोजिशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती हैं अच्छा धनलाब प्राप्त होनी की भी आज संभवना बन सकती हैं यदि आप कोई कार्रे करते हैं तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साथी साथ आपको आज कुछ नए अवसरों की प्राप्ती होगी और उन अवसरों को अपने पक्ष में मोडने के लिए आपके पास पूरी उर्जा और सेन सकती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और सुचार रूप से आज आपके सभी कार्रे आसानी से बनते चले जाएंगे जिस से आपकी आर्थिक इस्तितियां भेतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक लाब के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्षा आपको सहयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविच्से के लिए योजनाएं आप बना सकते हैं जो आगे चलकर आपके लिए काफी सुब फल दायक रहेंगी सत्ता से जोड़े लोगों के साथ अच्छे संबंद बन सकते हैं धार्मिक और अध्यात्मिक कारों में रूची बढ़ेगी कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं दिया हुआ धन आज आपको वापस मिल सकता है सोच समझ कर काम करें अनुवबी लोगों की सला आज जरूर लें आपके लिए फायदेबंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव रह सकता है दोस्तो आज गाड़ी और घर की प्राप्ती के लिए किया गया प्रियास में बादाएं उत्पन हो सकती हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो केरियर को लेकर उतार चड़ाव की इस्थितिया आज आपको देखने को मिल सकती हैं परंतु परियास करने से अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना आज पाई जाती हैं दोस्तो साती सात आपको अपने परिवारिक शुकों में आज कुछ कमी देखने को तो मिलेगी ही साती सात इन सभी समस्याओं के कारण आपका मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है जिसका विपरीत असर आपकी सेयत पर पड़ेगा आज सत्रू अंद्रूनी समस्या भी हो सकता है किसी तरह का कोई विवाद चल रहा है तो सावधान रहने की आज आवा सकता है यदि किसी तरह का कोई कोट मुकदमा या प्रॉपर्टी से संबंदित कोई विवाद है तो ज़्यादा प्रियास ना करें अन्यता इस्तितियां विप्रीत दिसा में हो सकती हैं दोस्तो साथ साथ चिंता या तनाव से आप बचें इस समय ऐसी कोई घटना होगी जिन से निवट पाना आपके लिए मुश्किल हो सकता है अपनी हर गलती से कुछ सीखें और अगली बार उसे धोराने से बचें समय प्रवंदक की जगा प्रात्मिक्ता प्रवंदक बनें कोई अपॉइंटमेंट या अन्य कैई महतपून चीजे के भूलनी की भी आज संभवना बन सकती हैं दोस्तो बेवजा के डर को मन से निकालें और परिश्रम से कार्ने में जुटें नकारात्मक विचारों से बचें अन्य था परिवार में कलह होने की संभवना रहेगी अधिक प दोस्तो आज के दिन आप लोग अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो इस समय उन्हें प्रपोज कर सकते हैं इसके लिए इस्तिती आपके लिए काफी अनुकूल है परन्तु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाह यह प्रेमी प्रेमिका के आपसी संबंद आज मदुर होने की संभवना पाई जाती हैं सातिसास दोस्तो प्यार महबत के मामले में दवाब बनाने की कोशिस ना करें यदि इस समय आप दोनों के बीच किसी तरह का विवाद है तो उसे सुल जाने की कोशिस करें यदि नए र वेवेशाइक केरियर के सवरेने वाला हैं दोस्तो आज वेवेशाइक गति विद्यों में परिशानिया आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से क्यारों में सफलता मिलेगी और धनलाब की काफी अच्छी स्थिति रहेगी करे छेत्र में काम के अधिक्ता रहने से शारारिक और मांसिक रूप से ठकान का अनुभव आज आप कर सकते हैं कोट का चैरी से संबंदित आपको कोई अच्छी खुसकबरी आज प्राप्त हो सकती है विध्यर्टियों के लिए समय अच्छा है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी समय आज का काफी मिला जुला रहेगा जी हैं दोस्तो आज का समय आपकी आर्थिक इस्तिती को मजबूत बनाने में काफी महतपूर सावित होगा और आप परिवारिक समपत्ती प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकते हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने खानपान पर विशेश रूफ से ध्यान देने की जवर्त बनी हुई रहेगी आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपने स्वास्त में लापरवाई नहीं करनी आज आपको अपनी सिहत के मामलों में मिले जुले परणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे दोस्तो मद्ध्यान के बाद आज आपका स्वास्त बिगड सकता है वाहन चलाते समय शावधानी बरते दोस्तो अपने भोजन सामगरी पर आप विशेश रूप से ध्यान दें और समय निकाल कर अपने लिए प्रते दिन नियमित रूप से एक्सरसाइज करें ताकि आप श्वैम को चुस्त दुरुस्त बनाए रख पाने में सफल हो इसने दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजन योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश वपाय क्या है दोस्तो आज आप इस नान आधी से निर्वेत्र होने के बाद मचलियों को आटे की गोलिया बना कर खिलाएं और मनीमन भगवान शुरदेव का आप इस मरण करते रहें जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान शुरदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रही हैं समस्त परेशानियों कंत करेंगे और आपको शीग रही सुब फलू की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्रे बहुत यासनी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान सुर्यदेव का सिरवाद आपको टाप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै सुर्यदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद